Agile Coach Boolean Search String Part 2 दोस्तो इस वीडियो में हम Agile Coach की कुछ और नई Boolean Search String बनाना सीखेंगे सबसर पहले दोस्तो आपको Quotation Mark लगाना है और फिर Agile Coach लिखना है Agile Coach लिखने के बाद फिर आपको Quotation Mark लगाना है और एक Space देना है दोस्तो space देने के बाद फिर आपको boolean search string operator end का use करना है और एक space देना है space देने के बाद दोस्तो आपको bracket लगाना है और आपको sa fe लिखना है दोस्तो sa fe लिखने के बाद फिर आपको एक space देना है और फिर boolean search string operator और का use करना है दोस्त इसके बाद फिर आपको एक space देना है और quotation mark लगा के आपको scaled agile frameworks लिखना है scaled agile framework ये ऐसे FE का full form होता है फिर आपको quotation mark लगाना है और bracket को close कर देना है दोस्तो आप चाहे तो इस search string को copy कर सकते हैं या आप note कर सकते हैं जब भी आप किसी agile coach position पर काम करेंगे आप इसका use कर सकते हैं आईए दोस्तो बात करते हैं हमाली दूसरी search string की सबसे पहले आपको quotation mark लगाना है फिर agile coach लिखना है और फिर quotation mark लगाना है फिर आपको एक space देना है और boolean search string operator end का use करना है दोस्तो इसके बात फिर आपको एक space देना है और bracket में आपको ऐसे fv लिखना है और space देके आपको boolean search string operator और का use करना है इसके बात दोस्तो फिर आपको एक space देना है और quotation mark लगा के आपको scaled agile framework से लिखना है और quotation mark लगाना है फिर आपको bracket close कर देना है इसके बाद दोस्तों आपको एक space देना है और boolean search string operator end का use करना है और फिर एक space देना है और bracket में आपको scrum लिखना है scrum लिखने के बाद फिर आपको एक space देना है और boolean search string operator और का use करना है इसके बाद दोस्तों फिर आपको एक space देना है और आपको can ban लिखना है केन बैन लिखना है और फिर वैकेट को क्लोस कर देना है तो दोस्तों ये भी काफी इंपोर्टेन साच इस्टिंग है इसका भी आप यूज कर सकते हैं जब भी आप किसी अजाइल कोज पोजीशन पर काम करेंगे आशाय करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आयोगा यदि आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल लाइक इन कमेंट अभी के लिए बस इतना ही हैं थैंक्स पॉर वाचिंग